हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करें कार्यपत्रक 27 की, जो कि 22 जनवरी के लिए जारी किया गया है। कक्षा सात का विज्ञान विषय कार्यपत्रक है। यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक नाम लिखेंगे। बच्चों, हमारा पाठ चल रहा है प्रकाश और आज हम पढ़ेंगे प्रकाश का परावर्तन। तो चलिए देखते हैं, जानते हैं, समझते हैं कि आपके आज के पाठ में आपके लिए क्या खास है और आज का आपका कार्यपत्रक आपको क्या बताना चाहता है। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों पाठ प्रकाश और पढ़ेंगे प्रकाश का परावर्तन। अभी तक हमने जाना कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है क्योंकि यह एक मुड़े हुए पाइप में गुजर नहीं सकता, परंतु जब प्रकाश एक पॉलिश किए हुए चमकदार सतह पर गिरता है तब क्या होगा। यानी कि बच्चों ये बात कर रहा है आपके पिछले कार्यपत्रक की, जिसमें आपने देखा था कि प्रकाश, जब हमें गतिविधि कर रहे थे हमने देखा था कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है या चलता है और ये सीधे पाइप में दिखाई देगा, लेकिन अगर पाइप टेढ़ा कर दिया जाए, थोड़ा सा मोड़ दिया जाए तो प्रकाश दिखाई नहीं देता। इसका कारण यही है कि प्रकाश सीधी रेखा में चलता है। अब बच्चों होता क्या है, अगर किसी अगर प्रकाश की कोई किरण चमकदार या पॉलिश की हुई सतह पर गिरती है तो क्या होगा, वो अपना पाथ या पथ बदल लेगी। आपको उदाहरण देखने को मिला होगा स्टेनलेस स्टील की चमकदार प्लेट, चम्मच या पानी की सतह, ये सभी के सभी दर्पण की तरह व्यवहार करती हैं और जब इन पे कोई इस तरह की वस्तु प्रकाश की किरण गिरती है तो ये उसे परावर्तित कर देती हैं बच्चों, या परावर्तन कर देती हैं उसका। अब बात होती है दर्पण की, तो कोई भी पॉलिश अथवा चमकदार पृष्ठ दर्पण की भांति कार्य कर सकता है क्योंकि इसमें भी वही गुण दिखाई देंगे जैसे कि गुण दर्पण में हमें दिखाई देते हैं बच्चों। अब प्रकाश का परावर्तन क्या होता है, दर्पण द्वारा प्रकाश की दिशा में परिवर्तन को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सबसे मेन जो बात यह है, इसमें सबसे मेन बात यह है बच्चों कि जब भी कोई वस्तु आ, हम देख पाते हैं, किसी वस्तु को हम देख पाते हैं, उसका कारण ये होती है कि वस्तु पर जो किरण या प्रकाश की किरण उस पर पड़ती है वो परावर्तित होकर के हमारी आंखों तक पहुंचती है, तभी हम किसी वस्तु को देख पाते हैं। अब बात करते हैं समतल दर्पण की, में प्रतिबिंब जो बनता है बच्चों, तो उसके लिए हमें गतिविधि करनी है। गतिविधि कैसी करनी है कि हमें ऊपर जो चित्र दिया हुआ है, जैसा कि इसमें दर्शाया हुआ है, एक दर्पण के सामने मोमबत्ती जला के रखनी है। तो जब हम मोमबत्ती जला के रखेंगे तो हमें क्या देखने को मिलेगा बच्चों, हमें ऐसा प्रतीत होता है कि इस प्रकार की मोमबत्ती दर्पण के पीछे होती है। जो मोमबत्ती दर्पण के पीछे रखी प्रतीत होती है, दर्पण द्वारा निर्मित मोमबत्ती का प्रतिबिंब। अब दर्पण, मोमबत्ती को दर्पण सामने अलग अलग स्थिति में रखिए, आप प्रत्येक अवस्था में प्रतिबिंब को देखिए। तो जब हम इस तरह की चीज़ें करेंगे बच्चों, आगे पीछे मोमबत्ती को करेंगे और देखने की कोशिश करेंगे प्रतिबिंब, तो हमें क्या देखने को मिलेगा? सबसे पहली चीज़ें, कुछ चीज़ें हमें देखने को मिलेगी जो कॉमन है, वो है कि समतल दर्पण में प्रतिबिंब जो बनेगा वो पीछे बनेगा, सीधा बनेगा, वस्तु का साइज के समान बनेगा तथा दर्पण से उनकी दूरी यानी वस्तु की दूरी भी समान होती चली जाएगी। यानी एक को अगर आप पीछे से आगे बढ़ाते हो तो ये इसी तरह बढ़ते घटते रहेंगे बच्चों। चलिए अब जरा प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, दैनिक उपयोग की चीज़ों के तीन उदाहरण लिखिए जो दर्पण की तरह काम करते हैं। तो इसमें चम्मच, प्लेट, पानी, ये सब चीज़ें हैं बच्चों। अब है प्रश्न नंबर दो, प्रकाश के परावर्तन से आप क्या समझते हैं? तो प्रकाश का परावर्तन से सीधी भाषा में समझने की बात यह है कि जब कोई वस्तु प्रकाश की किरण किसी पॉलिश्ड या चमकने वाली सतह पर पड़ती है तो वो उससे टकरा करके दूसरी दिशा में चली जाती है। इसी पर, इसे ही प्रकाश का परावर्तन कहते हैं बच्चों। प्रश्न नंबर तीन है, समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब के चार गुण लिखिए। पहला है जो जो आपका प्रतिबिंब बनेगा वो दर्पण के पीछे बनेगा। दूसरा, वस्तु और दर्पण की दूरी समान रहेगी, यानी आगे पीछे करने पे समान रहेगी। तीसरी चीज, तीसरी चीज क्या हो सकती है? वस्तु का साइज, देखिए दर्पण के पीछे बनेगी, सीधी बनेगी, वस्तु का साइज समान होगा और जो दूरी है वो भी लगभग ठीक एक जैसी रहेगी आगे पीछे करने के बावजूद भी। ये चार क्या है बच्चों, गुण है इसके। अब ये प्रश्न नंबर चार, प्रश्न नंबर चार क्या कह रहा है बच्चों, वस्तुएं हम कैसे दिखाई देती हैं? तो वस्तुएं हमें परावर्तन के कारण दिखाई देती हैं बच्चों, क्योंकि जब कोई रेखा में चलने वाली किरण किसी वस्तु पर गिरती है और वो टकरा करके हमारी आंखों में पड़ती है, तभी वो रेखा, वो वस्तु हमें दिखाई देती है बच्चों। तो बच्चों ये तो बात हुई आपके कार्यपत्रक की, और आपकी वीडियो और कार्यपत्रक दोनों हो गए कंप्लीट। और आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.